जय जगन्नाथ दोस्तों, मैं दिशा मामा आप सबको स्वागत करती हूँ Disha mama daily life vlog के एक नई ठंडी ठंडी मौसम की ठंडी ठंडी सुबह में। उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए फिर आज की व्लॉग शुरू करते हैं। ब्लॉग में आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में रहे बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए। और वीडियो अगर थोड़ा सा अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। आप सबकी प्यार और सपोर्ट की मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, तो please support me, help me. तो ये देखिए, मैं सुबह सुबह उठकर नहा धोकर आ गई हूँ। नहाकर फिर उसके बाद मुझे बेटी को तैयार करना पड़ता है स्कूल के लिए, क्योंकि अभी थोड़ी देर से उठती हूँ, 6 बजे उठती हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा ठंड है। तो ठंड में इतनी सुबह मैं नहीं उठ सकती कि मुझे ठंड लग जाती है। तो इसी वजह से मैं थोड़ी देर में उठती हूँ। तो मैं उठकर पहले नहा कर आ गई हूँ सिर्फ, उसके बाद बेटी की स्कूल के टाइम हो जाती है, उसे 7 बजे स्कूल जाना होता है, तो उसे मैं तैयार कर लूँगी पहले और उसके बाद उसको छोड़ने के बाद हम वीडियो में आगे बढ़ेंगे और वीडियो में आगे की बात करेंगे। जैसे कि आपको थंबनेल में पता ही होगा, मैं आज आप सबके साथ एक बहुत ज़रूरी बात शेयर करने वाली हूँ जो हमारे कल्चर में मानते हैं, हमारे यहाँ मानते हैं कि जो हम सधवा नारी होते हैं ना, जो sindoor लगाते हैं माथे पे, तो उसे एक सही तरीका होता है लगाने की, वरना बहुत अशुभ होता है माना जाता है हमारे यहाँ। तो इसी sindoor को लगाने की जो सही तरीके होती है, किस तरीके से हम sindoor को माथे में अगर लगाए तो हमारी जो पति है उनके भाग्य में और भी ज़्यादा अच्छा होता है, हमारे और भी ज़्यादा हमें शुभ फल मिलता है उसका। तो वो उस बारे में आज हम वीडियो में आगे बातें करेंगे। तो उससे पहले मैं अपनी बेटी को, जैसे कि आप देख सकते हैं, तैयार करके पहले छोड़ दूंगी स्कूल और उसके बाद ही हम बात करेंगे उस बारे में। उसके बाद ही मैं तैयार होती हूँ और नहाने के बाद, तैयार होने के बाद, ख़ास करके sindoor लगाने के बाद ही मैं पूजा घर में जाती हूँ और पूजा वगैरह करती हूँ और बाकी के सारे काम सुबह के करती हूँ। तो मेरा पहला काम ये होता है सुबह उठकर नहा धोकर पहले sindoor लगाना माथे पर, क्योंकि माना जाता है कि एक सधवा नारी जो होती है ना, विवाहित सधवा नारी, तो उसकी मांग कभी सूनी नहीं रहनी चाहिए।
तो सुबह उठकर हम नहाने के बाद हमारा सबसे पहला काम यही होना चाहिए कि हमें sindoor लगाना चाहिए माथे पर। मेरा मानना ये है और मैंने भी ये देखा है छोटे से हमारे घर में हमारी माँ, मेरी सासू माँ सब यही करते हैं। तो मेरी बेटी स्कूल चली गई है अब, जैसे कि आप देख सकते हैं, उसे मैंने टिफ़िन बनाकर दे दिया और वो चली गई स्कूल। फिर उसे छोड़ने के बाद मैं आती हूँ, पहले अपनी श्रृंगार बॉक्स <laughs> लाती हूँ जिसमें मैं अपनी कुछ सामान वगैरह रखी हूँ, थोड़ा सा क्रीम पाउडर और थोड़ा सा जो अभी तो लिप बाम भी लगाना पड़ता है क्योंकि ठंड की वजह से थोड़ी होंठ भी फटता है, तो वो डिबिया में ले आती हूँ। और मैंने सुबह ही अपनी बालों को अच्छे से सेट कर लिया था, तो बस नहाने के बाद थोड़ा सा इधर उधर हो गया तो उसे मैं सेट कर लूँगी। तो उसके बाद थोड़ी सी क्रीम पाउडर लगा लेंगे, उसके बाद ही हम sindoor लगाएंगे। और मैं तो अच्छी तरह से शूट नहीं कर पाई क्योंकि कैमरा जो है ना वहाँ पर मेरी लाइट की वजह से आपको थोड़ा सा लाइट दिख रहा होगा और इसी वजह से अच्छे से नहीं दिख रहा होगा। तो चलिए फिर हम अपनी विधि के बारे में बात करते हैं, जो नियम होते हैं sindoor लगाने के। तो सबसे तो पहले ये नियम होता है कि हम sindoor जो जब लगाए ना तो किससे लगाए। तो पहला नियम ये होता है ना, हम sindoor को हाथ से नहीं लगाना चाहिए। जो sindoor होता है ना, कहीं कहीं पर मैंने देखा है कि जो औरतें हैं वो हाथों से अपनी उंगलियों से लगाते हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी मत कीजिए। sindoor को अपने हाथों से बिल्कुल भी मत लगाइए। अगर आप sindoor लगाने हैं ना तो उससे सबसे अच्छा तरीका ये है कि आप sindoor लगाते वक्त एक जो सिल्वर होती है ना रूपा, तो उसकी आप एक काठी बोलते हैं, तो वो बना लीजिए। हो अगर कर सके, अगर नहीं कर पाए तो कोई बात नहीं, आप एक तुलसी का काठी भी ले सकते हैं। तो तुलसी माता के पास जो तुलसी हमारी होती है ना, तो उनकी उसकी काठी में से भी हम sindoor लगा सकते हैं, कोई बात नहीं होता। लेकिन आप हाथ से बिल्कुल भी मत लगाइए और इसके सिवा भी और कोई दूसरी काठी से वगैरह से मत लगाइए। तो ये पहला नियम होता है। और दूसरा नियम ये होता है ना कि हम जब भी sindoor लगाते हैं ना तब हमारी मांग में हो जो होती है ना, कोई भी अगर आप ड्रेस वगैरह पहनते हो या फिर साड़ी पहनते हो, कुछ भी पहने, लेकिन अपनी मांग कभी खाली नहीं रखनी चाहिए। देख सकते हैं मैं किस तरह से चुन्नी ढक रही हूँ, तो इसी तरह से आप मांग में चुन्नी ढककर उसके बाद ही sindoor लगाइए। बोला जाता है कि आप खाली माथे पर चुन्नी ना डालकर sindoor नहीं लगाना चाहिए, हमारे यहाँ माना जाता है। तो आपके यहाँ माना जाता है कि नहीं मुझे पता नहीं, मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट में। और तो हमारे यहाँ ये इसे माना जाता है। और उसके बाद तीसरा नियम ये होता है ना, हम sindoor जब भी लगाते हैं ना तो हम माता पार्वती जी को स्मरण करके sindoor लगाना चाहिए हमें, क्योंकि प्रभु देवाधिदेव महादेव को हम पिता के स्वरूप मानते हैं, तो माता पार्वती को हम माता की तरह मानते हैं, तो उन्हें स्मरण करके हमेशा sindoor लगाना चाहिए। और अपने पति को स्मरण करके, अपने पति को मन में रखकर sindoor लगाने से बहुत अच्छा होता है, शुभ फल मिलता है, ऐसा माना जाता है। तो चौथे नियम के बारे में बात करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं मेरी मांग में मैं सीधी जो होती है ना, हमारी जो मांग होती है जहाँ पर हम sindoor लगाते हैं, तो उसके सीधे में ही हमें sindoor लगाना चाहिए। कुछ लोग होते हैं ना तो वो साइड से लगाते हैं, तो साइड से आपको नहीं लगाना चाहिए, सीधी मांग में ही sindoor लगाना चाहिए। तो ये देखिए मेरा वीडियो थोड़ा सा <laughs> लंबा हो गया है, आगे बढ़ गया है। अभी मेरा काम ख़त्म हो गया और मैं चाय बनाने के लिए आ गई हूँ। और सुबह का ये तो मेरा पहला काम होता है, मेरा पहला खाना होता है। जैसे कि आपको पता है अभी तो सर्दी का मौसम है, तो चाय के बिना तो मेरी सुबह का शुरुआत ही नहीं होता। तो मैंने पूजा वगैरह कर ली और उसके बाद चाय बनाने के लिए आ गई हूँ मैं। तो चाय बनाते हैं। और अगर आपको मेरी ये sindoor लगाने की जो तरीके हैं, जो विधि है, थोड़ा सा भी अगर पसंद आया है ना, तो प्लीज़ ये वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और ये देखिए मैं चाय बना रही हूँ। तो sindoor लगाने वक्त आप ये सारी गलतियाँ बिल्कुल भी मत कीजिएगा, अच्छा नहीं होता है। हमारे यहाँ माना जाता है, हमारे घर में मैंने बचपन से ही देखा है, मेरी माँ को हो गया या फिर मेरे ससुराल में मेरी सासू माँ हो गया, तो वो सभी इन बातों को मानते हैं और इसी तरह से ही sindoor लगाते हैं। sindoor लगाते वक्त जो एक बात मैं भूल गई आपको बताना कि जब आप sindoor लगाते हैं ना, तो आप अपने हाथों में जो हम चूड़ियाँ पहनते हैं ना, तो उसमें भी sindoor लगाते हैं थोड़ा। माना जाता है कि जब आप sindoor लगाते हैं ना सीधी मांग में, तो आपके पति के जीवन का भी सारे रास्ता उसी तरह से ही अच्छे से सीधा होता है। और जब आप सिंदूर को थोड़े टेढ़ा मेढ़ा करके लगाते हैं ना, तो आपके पति के रास्ते में वैसे ही टेढ़ा मेढ़ा सारी चीज़ें आते ही रहते हैं। तो ये तो कहने की बात है, मुझे नहीं पता इसमें कितनी सच्चाई है। और इसके बाद मैं आप सबको एक बात और बताऊंगी कि हमारे यहाँ जब भी हम मंथली पीरियड होते हैं ना, तब वो 3 दिन तक हमारे यहाँ sindoor नहीं लगाते हैं। फिर 3 दिन के बाद 4 दिन बालों को अच्छे से धोकर उसके बाद ही sindoor लगाते हैं। तो ये तो हो गई sindoor के लगाने की विधि के बाद। तो चलिए फिर अभी तक हमारी जो बेटी स्कूल से आ गई है और उसकी आज डिमांड है कि उसे यीपी बनाकर खाना है, तो उसके लिए मैं यीपी बना रही हूँ, आप देख सकते हैं।
घर में एक एग था तो उससे मैं मिलाकर बना लूँगी भी, क्योंकि उसे पसंद है और वो बोल भी रही थी कि आप मम्मा एक एग है तो उसे डाल दीजिए उसमें, तो उसे डालकर मैं उसके साथ ही यिप्पी बना लूँगी, फिर दोनों बच्चे खा लेंगे। तो इसी तरह से मैं जल्दी जल्दी बना लेती हूँ और कुछ डालूँगी तो वो नहीं खाएगा, इसी की वजह से मैं इसमें थोड़ा सा मसाला वगैरह नहीं देती हूँ, बस सिंपल से ही बनाती हूँ। थोड़ा सा नमक दे दूँगी अंडे में और बना लूँगी, क्योंकि ज़्यादा मसाला वगैरह और प्याज वगैरह दूँगी ना तो वो मेरा बेटा नहीं खाएगा, उसे तीखा लगेगा। तो इसी वजह से मैं सिंपल तरीके से ही बना लेती हूँ मैगी और फिर मैं दोनों बच्चे को दे दूँगी। तो आज की मेरी ब्लॉग बस sindoor की विधि के बारे में था, आपको कुछ जानकारी देनी थी। और अगर आपको मेरी ये जानकारी थोड़ी सी भी पसंद आई हो ना तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए और पास में रखे हुए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी आई हुई नई नई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। और अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो आज के वीडियो में हम लोगों ने जाना कि हमें किस तरह से हर सधवा नारी को किस तरह से sindoor लगाना चाहिए। ये जो बातें हैं ना, ये हमारे यहाँ माना जाता है, हम लोग मानते हैं, मैंने भी देखा है बचपन से, हमारे घर में सब मानते हैं और मेरे ससुराल में भी मानते हैं, तो मैं भी मानती हूँ इसे। और इसमें क्या सच्चाई है मुझे कुछ पता नहीं, लेकिन मुझे लगता है अच्छा है, क्योंकि अगर हमारी थोड़ी सी कोशिश की वजह से हमारा परिवार अच्छे से रहे, हमारा पति के जीवन में सारा चीज़ अच्छा हो, तो मुझे लगता है उसे हमें करना चाहिए। आपको क्या लगता है मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो थोड़ा सा अच्छा लगे ना, प्लीज़ लाइक the video. और आज के ब्लॉग में बस इतना ही, मिलते हैं एक नए ब्लॉग में। आज के लिए इतना ही, बाय बाय।